आज गंगा पार करने के लिए एक पंडित जी और एक नाविक एक नौका में सवार थे पंडित जी ने नाविक से पूछा क्या तुमने जोग्रफी पड़ी है? बोला भाला नाविक बोला जोग्रफी ये क्या है? इसके बारे में तो मुझे कुछ नहीं पता पंडित जी ने पंडिताई का प्रदर्शन करते हुए कहा तो महारी तो पाव भर जिन्दगी पानी में गई फिर पंडित जी ने दूसरा प्रश्न किया क्या एतिहास जानते हो? महारानी लक्षमिबाई कब और कहा हुई? तथा उन्होंने कैसे लड़ाई की? नाविक ने कहा नहीं, मैं नहीं जानता तो पंडित जी ने विजयी मुद्रा में कहा ये भी नहीं जानते फिर तो तुम्हारी आदी जिन्दगी पानी में गई पंडित जी ने अपने ज्यान के घमन में तीसरा प्रश्न पूछा मार भारत का भीश्म नाविक समाद या रामायन का केवट और भगवान शरी राम का समाद जानते हो अनपड नाविक क्या कहे उसने इशारों में ही ना कर दी तब पंड़िजी मस्कुराते हुए बोले तुम्हारी तो पौनी जिन्दिगी पानी में गई तब ही अचानक गंगा में तुफान आने लगा नाविक ने पंड़िजी को चेतावनी दी और पंड़िजी से पूछा नौका तो तुफान में पलट सकती है क्या आपको तेरना आता है पंडित जी ने गबराहट में बोला तैरना? मुझे तो तैरना वेरना कुछ नहीं आता नाविक ने स्तिती बांपते हुए कहा तब तो समझो आपकी पूरी जिंदगी पानी में गई कुछ ही देर में नौका पलट गई और पंडित जी पह गए Moral of the Story We should not judge anyone on the basis of our qualifications and also we should not have ego of our knowledge because everyone have their own individual talent and we should not think ourselves superior to anyone